सिर्जा 30 की सभी वीडियो देखने के लिए पहले हमारे चानल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए नमस्कार स्वागत आपका सिर्षा तेज वेब चैनल में 22 साल बाद आज चनरल स्टूडेंट काउंसिल के चुनाव होने जा रहे हैं और इस समय मैं चोदरी देविलाल यूनिवस्टी में हूँ सिर्षा जिले के तमाम कॉलेज एडिड कॉलेज और यूनिवस्टी के कॉलेज की चुनाव की जिमेदारी चोदरी देविलाल यूनिवस्टी को सौंपी गई है और इस समय मैं चोधरी देविलाल यूनिस्टी में हूँ जैसा कि आपको पता है कि इस चोधरी देविलाल यूनिस्टी में 82 CR चुने जाने है यानि कलास री परजेंटेटिव 82 चुने जाने है जिसमें से 65 CR है वो उनका चुनाव सर्व समति से किया गया है और 17 पोलिंग बूथ को लेकर के 41 परत्यासी चुनाव मदान में हैं मेरे साथ इस समय परत्यासी मौजूद है हम इनसे चर्चा करेंगे कि इनका चुनाव को लेकर के क्या आईजेंडा है जी क्या नम आपका? बच्चों की जहां तो कोई सारी प्रॉब्लम सॉल्फ करेंगे टीचर्स के पास जाएंगे टीचर्स से रिकार्डिंग कोई भी इश्यू है वो करेंगे और बाकी बच्चों को कोई भी डिस अपॉन्मेंट नहीं होगे यह हमारी लास्त कोशिश रहेगी मेरा नाम रजित बचनागर है मैं MSC प्रीवियस बायो टेक का स्टूडेंट हूँ आप प्रतेशिये चुनाओ जी विलकुल तो क्या एजन्डा है क्या उदिश है आपका मेरा एजन्डा यह है कि क्लास में हर बच्चा बराबर है हर सब को साथ लेकर चलना है क्लास की बात नहीं है यहाँ पर यूनिवर्सिटी की बात है हमें क्लास को रिप्रेजेंट करना ह युनिवर्सिटी लेवल पे सुग Verfर का करना चाते है चा जी ifallाट है तो के लिए ऐध तया क्या क्या अजेंडा है आपका क्या करना चाहते है हम डिक्कत है क्या दिक्कत है स्टुडेंट इसकी बहुत सी दिक्कते हैं जैसे अभी नए नए डिपार्टमेंट आए हैं उनके लिए लैब्स वगेरा की टेक्निक्स जो नहीं है हम उनके रिगार्डिंग काम करेंगे और जो स्टुडेंट्स के हितों में जो भी संगर्स अगरमे करना सपना क्या उम्मीद हैं आपको नए C.R. से हमारी थीसिस की प्रोब्लम सौल्व होगी और जो हमारी प्रोब्लम है वो डिवाट्मेंट तक जाएगी हम यहीं सोच रही हिक यहार जो प्रोब्लम सौल्व करने के लायग है साथ इसमें BioTech की छात्राइं हैं ये पर्तियासी तो नहीं है लेकिन वोटर हैं हम इनसे भी जानते हैं क्योंकि वोटर है वो भी पर्तियासी चुनेंगे class CR चुनेंगे class representative चुनेंगे तो इनकी क्या उमीदें हैं कि क्या उमीदें रखते हैं CR से क्या नम अब का मेरा नाम अनीता है मैं एक्छली वोट डालने के लिए यहां पे हूँ और मैं support करती उस person को जो एक unity बना के रखे class में even class level पे नहीं हम university level पे भी help चाहते हुते कि हमें कोई काम अगर दिक्कत आ रहे हैं किस चीज़ में delay हो रही है चीज़ डीमसी नहीं निकल रही है वो चीज़ें जादा हमें मलब करती है परिशान तो वो चीज़ें सॉल्व हो सके हम ऐसा चाहते हैं कि वो CR बने जो हमारी सुने हमारी बात को रखे आगे जाके और हमार क्लास को भी रिप्रेजेंट करें इवन हाईर लेवल पे जहां पर रिप्रेजेंट कर सके हैं तो आप क्या उमीदे हैं चुनाओ को लेकर बाइस साल बाद चुनाओ हो रहे हैं प्रतेक्स रूप से क्या उमीदे हैं सर यह है कि अगर कोई CR बनता है तो जैसे मतलब उसका कि क्या इसे भी कोई लिंक ना ओ वो यूनिटी बनाएं क्वे से हघर बच्चे की पोप्लम को सॉल करूंब करी है अच्छे से अब क्या नम है मेरा नम यक्षिता है और हम एक स्ट्रोंग लेडर चून रिए अपनी क्लास के लिए हुर हम चाहते हैं कि वो क्लास के रह जैसे ब गयरा नहीं है हमारे बाइटेक डिपार्टमेंट में तो वो ले के आएं और रिजल्ट ब्रांज से रिलेडिट को भी प्रॉल्म है वो सोल करें ये थे मेरे साथ बाइटेक स्टुडेंट और जैसा की मैंने आपको पहले बताया था कि कुल सत्रा पोलिंग बूथ बनाए गए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किजिए और अगर ये वीडियो आप फेस्बूक या ट्विटर बे देख रहे हैं तो हमारे पेज को फ़लो किजिए बहुत बहुत शुक्रिया